In place of diesel by using LNG or CNG, we can reduce the logistic cost.
Blue energy करके आप सर्च मारोगे तो पूरी कंपनी का।
इतना हाई फाई गाड़ी है दोस्तों, बहुत तगड़ी गाड़ी है।
दोस्तों, दुनिया भर की ट्रक निर्माता कंपनी जलवायु परिवर्तन को लेकर काफी परेशान है और काफी कुछ करना चाहती है पर्यावरण को दूषित होने से बचाने के लिए। इसी कड़ी में सबने कहीं cng ट्रक बना लिए हैं, तो कहीं हाइड्रोजन फ्यूल से चलने वाले ट्रक बना लिए हैं, तो कहीं LNG ट्रक बना लिए हैं। इस पर हमने कई कार्यक्रम भी किए हैं लॉरी प्रोग्राम में। आप हाइड्रोजन फ्यूल को लेकर अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो देख सकते हैं। LNG वाले ट्रक पर भी हमने एक एपिसोड किया था, आज उसी की चर्चा होगी प्रोग्राम लॉरी में। नमस्कार, ट्रांसपोर्ट टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं असलम कुरैशी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लॉरी। दोस्तों, Blue Energy एक कंपनी है जिसका अपना प्लांट लगा था पुणे में। 2 सितंबर को देश के सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने इसका उद्घाटन किया था। इस प्लांट की खास बात यह थी कि इन्होंने जो ट्रक बनाया था वो LNG बेस्ड ट्रक बनाया था और यहां पर LNG बेस्ड ट्रक्स का ही निर्माण किया जाएगा, ऐसा बताया गया था। और 2 सितंबर को पहला LNG बेस्ड ट्रक इंडिया में लॉन्च किया गया Blue Energy के द्वारा। तब हमने इस पर अच्छा खासा रिव्यू किया था, इसकी स्पेसिफिकेशन और खासियत बताई थी। लेकिन अब ये सड़कों पर दिखने लगा है। हमने उस प्रोग्राम में भी आपको कहा था कि भविष्य में जब ये चलने लगेगा और रिव्यू आने लगेंगे तब हम इस पर एक प्रोग्राम करेंगे। अब ये सड़कों पर दौड़ता दिखा। 5528 मॉडल आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। यहां पर ड्राइवर ने जैसे ही देखा इसकी वीडियो बनानी शुरू कर दी। देखिए उसने क्या-क्या कहा इसकी तारीफ में।
ਆ ਵਿਚਾਲੇ ਗੈਸ ਵਾਲੀ ਟੈਂਕੀ ਲੱਗੀ ਆ, ਦੋ ਗੱਡੀਆਂ ਇਹ ਟੈਸਟਿੰਗ ਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਲਾ ਕੇ। ਪਿੱਛੇ ਟਰਾਲੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਵਾਂ, ਐਡੀਆਂ ਐਡੀਆਂ ਹੱਬਾਂ ਇਹਦੀਆਂ। ਦੇਖੋ ਗੈਸ ਤੇ ਆ, ਦੇਖੋ ਐਵਰੇਜ ਕੀ ਹੋਊਗੀ ਗੈਸ ਤੇ ਇਹਦੀ। 55 28 ਮੂਹਰੋਂ ਛੋ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹ ਜੀ। ਇੱਕ ਉਹ ਖੜੀ ਆ ਨਾਲ, ਦੋ ਆ। ਆਹ ਜਗਾੜ ਲੱਗਿਆ ਵਾ, ਆਹ ਸਲੈਂਸਰ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਲੱਗਿਆ ਬਲੂਮ ਵਾਲਾ ਤੇ ਦੂਜੇ ਆ ਲੱਗੇ ਵਾ ਯੂਰਪ ਦੇ। ਚਲਾ ਕੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਐਵਰੇਜ ਕੱਢ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਗੈਸ ਤੇ। ਪਿਕਅਪ ਦਾ ਬਹੁਤ ਆ, ਪਿੱਛੇ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਆਈ ਆ, ਕੋਲ ਦੀਆਂ ਐ ਲੰਘੀ ਕਾਰ ਵਾਂਗੂ। ਗੈਸ ਤੇ ਤਿੰਨ ਦੀ ਐਵਰੇਜ ਦੇ ਰਹੀ ਆ। ਇਹ ਆਪਣਾ ਖੜਾ ਹੈਗਾ ਝੋਟਾ ਡੀਜ਼ਲ ਵਾਲਾ।
तो ये जनाब जिनका अपना डीजल ट्रक है जिसे ये चोटा बोल रहे हैं, पंजाबी में इन्होंने चोटा शब्द इस्तेमाल किया है जिसका मतलब होता है सांड या बैल। अब भाई उसकी मेंटेनेंस भी ज्यादा होती है, इसलिए शायद उन्होंने ये शब्द का इस्तेमाल किया हो। बताया जा रहा है कि Blue Energy द्वारा निर्मित 5528 गाड़ी जिसका जीवीडब्ल्यू चौवन टन बताया जा रहा है, इसकी पिकअप काफी अच्छी है। सड़कों पर यह दिखाई दिया और यह भी बताया गया कि इसमें नॉइज तो है ही नहीं।
ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਹਣੀ ਆ, ਗੱਡੀ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਜਮਾ ਸਾਊਂਡ ਹੀ ਹਣੀ ਇੰਜਣ ਦਾ।
और कंपनी ने भी दावा किया था कि 30% कम नॉइज करेगा, नॉइज पोल्यूशन से बचाएगा। 990 लीटर का इसका LNG फ्यूल टैंक है। आप देख सकते हैं बड़ा सा फ्यूल टैंक वहां बिल्कुल कैबिन के पीछे लगाया हुआ है, जिसको देखकर ड्राइवर हैरान भी हुआ। अब 990 लीटर टैंक लगाने के बाद कंपनी ने दावा किया था कि ये 1400 किलोमीटर एक बारी में जा सकता है, यानी कि लंबे रूट के लिए ये काफी कारगर साबित होगा ड्राइवरों के लिए।
और कंफर्ट के लिए बहुत अच्छा जबरदस्त कैबिन बनाया गया है। कोई भी ब्लाइंड स्पॉट अछूता ना रहे, इसलिए आसपास शीशों का बहुत बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। अब देखिए, जब ड्राइवर ने इस ट्रक को देखा और सवाल किए उससे जो ये ट्रक लेकर आया था, तो उन्होंने क्या क्या कहा।
ये कौन सी कंपनी की गाड़ी है भाई?
Blue Energy करके आप सर्च मारोगे तो पूरी कंपनी का
नहीं, अभी ये टेस्टिंग के लिए चला रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं गाड़ियों को।
नहीं नहीं, लोड गाड़ी है।
नहीं, एवरेज क्या निकाल रही है गैस पे है?
तीन, तीन का एवरेज निकाल ले, तीन का।
तीन का पिकअप तो बढ़िया है ना।
हाँ, पिकअप बढ़िया।
ਤੇਲ ਵਾਲੀ ਟੈਂਕੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ CNG ਗੈਸ ਲਾਤਾ ਇਹਨੂੰ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਲੱਗੀ ਯਾਰ।
देखा आपने, तीन किलोमीटर के हिसाब से इसकी एवरेज बताई है, जो कि आम डीजल गाड़ियों में भी होती है, लेकिन इसकी खासियत यह है कि पिकअप इसकी जबरदस्त है और कंपनी ने लो मेंटेनेंस का दावा किया है, यानी कि मेंटेनेंस का खर्चा नहीं है, कॉस्ट इफेक्टिव है। नितिन गडकरी साहब ने भी उद्घाटन के समय ये कहा था कि जब ये ट्रक रोड पर आ जाएंगे तो ये काफी कॉस्ट इफेक्टिव होंगे, ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को बदल कर रख देंगे। इसके लिए जगह-जगह LNG पंप्स का भी विस्तार किया जा रहा है।
So this alter-, alternative fuel is giving good boost to our country and our economy. The ecology and environment is the highest priority, and for our economy we need to have more export, and for more export we need to have reduced the logistic cost. In place of diesel, by using LNG or CNG, we can reduce the logistic cost.
खुद Blue Energy देश के अलग-अलग हिस्सों में वर्कशॉप्स लगा रही हैं। 280 एचपी की इसकी हॉर्स पावर बताई गई है, 1000 एनएम टॉर्क पावर बताई गई है। टेलीमेटिक्स टेक्नोलॉजी से ये गाड़ी लेस है। इसका मतलब ये है कि कहीं भी ये गाड़ी चली जाए आप हर मोमेंट को ट्रैक कर सकते हैं। अब इस प्लांट में बड़ी-बड़ी पेट्रोलियम कंपनीज के स्टाफ मैनेजर जा जाके विजिट कर रहे हैं। Blue Energy के इस प्लांट में जहां ये गाड़ी निर्मित हो रही है वहां जा जाके बड़ी-बड़ी कंपनियां, HPCL हो चाहे IOCL है, वो हाल ही में गई और विजिट किया और सारा कार्यक्रम समझा कि किस तरह पर्यावरण को दूषित होने से इस गाड़ी के माध्यम से, इस गाड़ी के इंजन के माध्यम से बचाया जा सकता है। अब इसकी बनावट और इसकी खासियत को लेके इंजन आपका भी रिव्यू सुन लीजिए।
दोस्तों जितनी गाड़ियाँ खड़ी हैं ये सब LNG से CNG वाली गाड़ियाँ हैं, डीजल का कोई मतलब ही नहीं है। अब एकदम बल्बो मॉडल बनाया है, बहुत पिकअप है इसमें दोस्तों, LNG से चलेगी, पिकअप बहुत तगड़ा है। ये टाकी बनी है दोस्तों, इसमें एक हज़ार लीटर LNG जाएगी, तेरह सौ किलोमीटर चलेगी, एक बार भर जाएगी तेरह सौ किलोमीटर जाएगी। और लोडिंग तो पचास टन खींचती है एकदम धुआंधार, घाट पहाड़ कुछ समझती नहीं है, इतना हाई फाई गाड़ी है दोस्तों, बहुत तगड़ी गाड़ी है। इसका टाला देखो कितना हाई फाई बना है।
तो देखा आपने, कुल मिलाकर सड़कों पर जब ये गाड़ी दौड़ी तो ड्राइवर ने इसकी खासियत में क्या-क्या कहा, लोगों ने क्या-क्या बताया। कहने का मतलब असल रिव्यू अब आया है जब लोग इसके बारे में चर्चा कर रहे हैं, यानी ये अपनी उम्मीदों पर और दावों पर खरा उतर रहा है फिलहाल के लिए। अब ये सड़कों पर उतरने लगा है, ज्यादा से ज्यादा लोग जब इसको खरीदेंगे, इसका इस्तेमाल करेंगे और कुछ साल चला लेंगे, तब इसका और बेहतरीन रिव्यू सामने आ पाएगा कि इन कंपनीज की सर्विसेज कैसी हैं, जो सबसे बड़ी समस्या रहती है ट्रक निर्माता कंपनियों की।
सर्विसेज को लेकर हमने देखा है कि चाहे टाटा हो, चाहे ashok leyland, चाहे कोई भी कंपनी हो, सभी गाड़ी मालिक परेशान रहते हैं। अब सर्विसेज को लेकर आगे चल के कुछ सामने आएगा तब भी हम कोशिश करेंगे कि आप तक वो पहुंचाएं। कैसा लगा आपको आज का ये एपिसोड, कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक और ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ट्रांसपोर्ट टीवी देखने के लिए धन्यवाद।
ट्रक हो या बस, टैक्सी हो या ऑटो, छोटा हाथी हो या पिकअप, इन सब का बीमा सिर्फ और सिर्फ ट्रांसपोर्ट मॉल से। बस गाड़ी की आरसी और पुरानी बीमा कॉपी ट्रांसपोर्ट मॉल ऐप में डालें या नब्बे आठ सौ इकतीस नब्बे आठ सौ इकतीस पर व्हाट्सएप कर दें। तो गाड़ी का बीमा सिर्फ और सिर्फ ट्रांसपोर्ट मॉल से।